omshanti, आप सबका स्वागत है। आज हम 27 सितंबर के ईश्वर वरदान में पहुँचे हैं। परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम प्रवृत्ति मतलब कि फैमिली पाथ में रहते हुए भी हम सेवा की धुन में बिजी रहें। ये कैसे है, कैसे हो सकता है और इसका हमें फ़ायदा क्या है, आज इस वरदान में हम समझेंगे। तो प्रवृत्ति में रहते भी समर्पित हो सेवा की धुन में रहने वाले बाप दादा के दिल तख्त नशीन भवा। जो बच्चे प्रवृत्ति में रहते भी समर्पित हैं, मतलब कि डेडिकेटेड हैं, वो वो लाइफ स्पेंड कर रहे हैं जो कि परमपिता परमात्मा उनसे चाहते हैं, उनके सहयोग से सेवा का वृक्ष फलीभूत हो जाता है। उनका सहयोग ही वृक्ष का पानी बन जाता है। पानी आप समझते होंगे, पानी के बिना वृक्ष बढ़ नहीं सकता। तो हमारा सहयोग जो है प्रवृत्ति में फैमिली पाथ में रहते हुए, वो सहयोग ही हमें आगे बढ़ाता है और सेवाओं को भी आगे बढ़ाता है। जैसे वृक्ष को पानी मिलने से अच्छा फल निकलता है, ऐसे श्रेष्ठ सहयोगी आत्माओं के सहयोग से वृक्ष फलीभूत होता है। ऐसे सेवा की धुन में सदा रहने वाले, प्रवृत्ति में रहते समर्पित हो चलने वाले बच्चे बाप दादा के दिल तक नशीन बनते हैं। प्रवृत्ति में रहते समर्पित, समर्पित भाव मतलब हो गया जो परमात्मा ने कहा गया है दिनचर्या दिन से लेकर के शाम तक, उसको फॉलो करने वाले ही समर्पित कहलाए जाएंगे। उसके अलावा मुरली सुनना, खान पान, रहन सहन, उठना बैठना, सब कुछ इसमें आ जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो फॉलो करते हैं उसके हिसाब से जो सेवा कर पाते हैं, तब जा कर के ही समर्पित कहा जाता है, तब जा कर के ही परमात्मा के दिल तख्त पर बैठ पाते हैं, सेवा करने लायक बन पाते हैं। तो ये होता कैसे है, ये सब कुछ आपको सिखाया जाता है brahmakumaris में। परमात्मा के दिल तख्त पर चढ़ना, आज इंसान इंसान के दिल में तो बैठ जाता है, जगह बना लेता है, लेकिन परमात्मा के दिल में जगह बनाना ये एक बहुत ही ऊंचा कार्य है जो कि हर किसी को इच्छा होती भी नहीं है और हर कोई कर भी नहीं पाता है। तो जिसकी इच्छा होती है वो इस तरफ बढ़ता रहता है, चलता रहता है, लुढ़कता भी है लेकिन चलता ज़रूर है। तो परमपिता परमात्मा हमें ये सिखाते हैं brahmakumaris में। आप भी आकर के सीखें कि आप घर बार में रहते हुए भी कैसे सेवा कर सकते हैं। omshanti इसके साथ।